हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है हमारे @rbofficial07 में। आज हम लोग फिर से एक न्यू RECRUITMENT के बारे में बात करने वाले हैं, जो PATNA HIGH COURT RECRUITMENT 2023 के लिए आपका NOTIFICATION आउट किया गया। यहाँ पे आप ऑर्गेनाइजेशन नेम दे सकते हैं, PATNA HIGH COURT की ओर से 2023 के लिए आपका बम्पर भर्ती निकाला गया। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हो प्लीज़ NOTIFICATION को चेकआउट कर सकते हैं। ऑल इंडिया ओवर कहीं से भी कोई भी स्टेट से आते हैं तो आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर पाइएगा। यहाँ पे आपका पोस्ट आउट किया गया है। यहाँ PATNA HIGH COURT की ओर से पर्सनल असिस्टेंट के लिए आपका वैकेंसी आउट किया गया है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी आपका यहाँ पे 36 पोस्ट आउट किया गया। उसी प्रकार से आपका कैटेगरी वाइज वैकेंसी आपका यहाँ डिटेल डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। यूआर कैंडिडेट के लिए आपका 15 पोस्ट आउट किया गया। ए ई बी सी के लिए आपका यहाँ पे 7 पोस्ट आउट किया गया। बी सी के लिए आपका यहाँ पे 4 पोस्ट और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए आपका 3 पोस्ट और उसी प्रकार से एस सी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे आपका 6 पोस्ट, एस टी कैंडिडेट के लिए 1 post. Total number of post आपका यहाँ पे, sorry, total number of post आपका 36 पोस्ट आउट किया गया है। प्लस यहाँ पे आपका देख सकते हैं कि आपका salary PATNA HIGH COURT PERSONAL ASSISTANT job 2023 के लिए आपका यहाँ पे बेस्ट पे स्केल प्रोवाइड किया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं कि 44,900 से लेकर आपका 1,42,400 तक प्लस आपका अदर अलाउंसेस भी ऐड करके आपका बेस्ट से बेस्ट पे स्केल प्रोवाइड किया जाएगा। यहाँ पे एज लिमिट ए, यहाँ पे 1 जनवरी 2023 तक आपका यहाँ पे 18 कंप्लीट हो जाना चाहिए। प्लस यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जनरल कैंडिडेट मेल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे आपका 18 से लेकर आपका यहाँ पे आपका 37 तक आपका यहाँ पे इसके बीच में आपका जो भी कैंडिडेट का एज है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाइएगा। और जनरल फीमेल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे आपका 18 टू 40 ईयर आपका यहाँ पे मांगा गया। इसी प्रकार से जो भी कैंडिडेट जिस कैटेगरी के अंडर आते हैं उसी प्रकार से यहाँ पे आपका डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। यहाँ पे आपका एज लिमिट आप सिंपली अच्छे से दे के आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाइएगा। यहाँ पे ओबीसी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे एज रिलैक्सेशन भी प्रोवाइड किया गया। यहाँ पे आपका 3 ईयर का एज रिलैक्सेशन मिलने वाला है ओबीसी कैंडिडेट के लिए। एससी कैंडिडेट और एसटी कैंडिडेट के लिए आपका यहाँ पे 5 ईयर का, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे आपका 10 ईयर का एज रिलैक्सेशन मिलने वाला है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में पर्सनल असिस्टेंट RECRUITMENT के लिए आपको यहाँ पे सिंपली ग्रेजुएट पास आउट होना चाहिए। प्लस यहाँ पे कोई भी यूनिवर्सिटी से पास आउट है तो आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। प्लस यहाँ पे आपका 6 मंथ कंप्यूटर एप्लीकेशन डिप्लोमा सर्टिफिकेट आपका कंपलसरी है। यहाँ पे इंग्लिश शॉर्ट हैंड स्पीड आपका यहाँ पे आपका ये यहाँ पे देख सकते हैं कि 80 मांगा गया है और यहाँ पे इंग्लिश टाइपिंग स्पीड आपका 40 मांगा गया। यहाँ पर वर्ड आपका यहाँ पे आपका टाइपिंग यहाँ पे लिया जाएगा पर मिनट के लिए। उसी के बेसिस पे आपका यहाँ पे शॉर्ट हैंड टाइपिंग आपका यहाँ पे है तो ही कैंडिडेट आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर पाइएगा। यहाँ पे नॉर्मल जो कंप्यूटर कोर्स होता है वो नहीं है, यहाँ शॉर्ट हैंड टाइपिंग मांगा गया है। यहाँ पे सिंपली कोई भी स्ट्रीम से आपका ग्रेजुएट यहाँ पे पास आउट होना चाहिए। प्लस यहाँ पे शॉर्ट हैंड आपको मैं बता दे रहा हूँ, शॉर्ट हैंड आपका यहाँ पे आपका टाइपिंग होना चाहिए तो ही आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कीजिएगा। यहाँ पे आपका सिलेक्शन प्रोसेस आपका रहने वाला है। यहाँ पे रिटन एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा। रिटन एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाने के बाद स्नो यहाँ देख सकते हैं कि आपका यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट होने वाला है यहाँ पे आपका स्टेनोग्राफर के लिए। उसी प्रकार से इसी प्रकार से आप देख सकते हैं मिनिमम क्वालिफिकेशन स्टैंडर्ड और मिनिमम क्वालिफिकेशन स्टैंडर्ड आपका यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किया गया। यहाँ पे देख सकते हैं ऑब्जेक्टिव रिटर्न में आपको यहाँ पे आपका 40 ये परसेंट आपका वेटेज दिया गया है और यहाँ पे आपका एटी फाइव आपका इंग्लिश शॉर्ट हैंड टाइपिंग में आपका दिया गया वेटेज और प्लस यहाँ पे दे सकते हैं नाइन्टी आपका इंग्लिश टाइपिंग और प्लस आपका इंटरव्यू आपका थर्टी टोटल आपका यहाँ पे आपका इसी के वेटेज के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। यहाँ पे आपको सिंपली जनरल और यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी लिया जा रहा है। जनरल ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और ईबीसी के लिए आपका यहाँ पे ग्यारह सौ रुपये आपका यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी लिया जा रहा है। एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू यहाँ देख सकते हो ओ एच के लिए आपका यहाँ पे आपका यहाँ पे ये पाँच सौ पचास रुपये आपका लिया जा रहा है। इसी के बेसिस पे आपका जो भी कैंडिडेट जिस कैटेगरी के अंडर आते हैं उसी के बेसिस पे आपका यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी आपको सबमिट करना पड़ेगा। जॉब लोकेशन आपका यहाँ पे पटना बिहार आपका रहने वाला, जो भी कैंडिडेट का यहाँ पे सिलेक्शन होता है तो आपको यहाँ पे पटना में आपको जॉब करना होगा। इसी प्रकार से इंपॉर्टेंट डेट यहाँ दे सकते हैं कि स्टार्टिंग डेट अप्लाई ऑनलाइन के लिए आपका यहाँ पे आपका 28 अगस्त से आपका स्टार्टिंग हो जाएगा और लास्ट डेट रहने वाला है 18 सितंबर आपका यहाँ पे रहने वाला। इससे पहले जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हो और यहाँ पे Patna High Court में आपको जॉब प्राप्त करना हो तो आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कीजिएगा। इंपॉर्टेंट डेट अप्लाई ऑनलाइन के लिए आप देख सकते हैं, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में टोटल लिंक दे दूंगा।